हरे कृष्णा एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Sky Way Learning Hub पे। तो आज की इस क्लास के अंदर हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं और आज का हमारा टॉपिक है ऑपरेशन रिसर्च। ठीक है, तो आज जितने भी क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और स्पेशली mjpru Rohilkhand university के अंदर आपका इवन सेमेस्टर पैटर्न यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप रहने वाला है, तो जिसके अंदर सारे एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस ही पूछे जाएंगे। ठीक है, तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल ये सीरीज़ होने वाली है और जो भी सीरीज़ के क्लासेस हैं आपको सारी classes one by one watch करनी चाहिए। ठीक है, इससे पहले मैट्रिक स्पेस, ठीक है, इस पर भी क्लास हो चुकी है, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस पे भी क्लास ली है, न्यूमेरिकल एनालिसिस पे भी टॉप ट्वेंटी एमसीक्यू सीरीज भी चल रही है। ठीक है, तो उसके अंदर भी क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कराया है। तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन अगर आपको प्रैक्टिस करने हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी। ठीक है, वहाँ पर जाकर के आप हमारे metric space, complex analysis, numerical analysis और ऑपरेशन रिसर्च, ठीक है, इन चारों टॉपिक्स के जो कि आपके सिक्स सेमेस्टर के अंदर हैं, इनसे रिलेटेड जितने भी वीडियोज़ हैं आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। आप वन बाय वन वहाँ पर जाकर के वॉच कर सकते हैं। ठीक है, तो <clears throat> आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ एक बार चैनल को ज़रूर Subscribe कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। ठीक है, ताकि आपको आने वाले टाइम पे हमारे सारे वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको आपके फ़ोन पे मिलती रहे। ठीक है, और साथ ही साथ अगर आप कोई भी नोटिफिकेशन मिस कर देते हैं, ठीक है, बाई चांस अगर आप भूल जाते हैं बेल आइकन प्रेस करना, इन केस आपको क्या चाहिए, आप टेलीग्राम चैनल भी हमारा ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल पे हम सारे वीडियोज़ का नोटिफिकेशन लिंक वहाँ पे अपलोड करते हैं, पोस्ट करते हैं। साथ ही साथ जितने भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स हैं वो भी आपको टेलीग्राम चैनल पे हमारे मिल जाएंगी। इंपॉर्टेंट पोस्ट जो भी होते हैं, बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको वहाँ पर आपके सिलेबस से रिलेटेड टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी। ठीक है, तो आप टेलीग्राम चैनल भी हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। ठीक है, तो टेलीग्राम चैनल भी आप वहाँ पर जा कर के ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे आज का वीडियो। तो आज की इस क्लास के अंदर हमने टॉपिक आपको क्या बताया है, ऑपरेशन रिसर्च। तो यहाँ पर Linear Programming Problems और आपकी ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम, असाइनमेंट प्रॉब्लम, ठीक है, जितना भी आपका सिलेबस ऑपरेशन रिसर्च है सिक्स सेमेस्टर के अंदर, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस को यहाँ पर हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलते हैं question number one. If all delta J greater than equal to zero the solution under test will be. अब यहाँ पर डेल्टा जे हमारे पास क्या है, तो आप जब भी सिंप्लेक्स मेथड पढ़ते हैं तो उसमें टेबल बनती है, सिंप्लेक्स टेबल। लास्ट में आपके पास डेल्टा जे निकालते हैं, डेल्टा जे की वैल्यू हम यहाँ पर लेके चलते हैं Z J minus C J. ठीक है, कुछ बुक्स में C J minus Z J है तो उसके लिए ये लेस देन इक्वल टू हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर Z J minus C J हम लेकर के चलेंगे तो यहाँ पर ये क्या होगा, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होना चाहिए, तभी हमारे पास ऑप्टिमल सोल्यूशन एग्जिस्ट करता है। ठीक है, तो ये रोहिलखंड 2020 का क्वेश्चन है, आपके पेपर में पूछा गया था। तो यहाँ पर अगर हमारे पास ये कंडीशन सेटिस्फाई करती है, यानी कि जितनी भी डेल्टा जे निकाले हैं फॉर ऑल, ये अगर सारे पॉजिटिव हो जाएंगे तो उस केस में हमारे पास ऑप्टिमल सोल्यूशन आ जाता है। ठीक है, तो कैसा सोल्यूशन होगा, ऑप्टिमल सोल्यूशन। ठीक, <clears throat> क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं।
क्वेश्चन नंबर टू में क्या पूछा गया है, values of decision variables which satisfy constants of a general LPP is called. ठीक है, <clears throat> तो यहाँ पे हमारे पास क्या बोला गया है, हमारे पास जितने भी डिसीजन वेरिएबल्स होते हैं अगर वो सारे कांस्टेंट को सेटिस्फाई करते हैं किसी भी जनरल Linear Programming Problems को, ठीक है, तो उस केस में हमारे पास कैसा सोल्यूशन होता है। पहला ऑप्शन क्या है, जनरल सोल्यूशन, सेकंड ऑप्शन है ऑप्टिमल सोल्यूशन, थर्ड ऑप्शन है फीजिबल सोल्यूशन। तो जब भी डिसीजन वेरिएबल हमारे कांस्टेंट को सेटिस्फाई करते हैं तो उस केस में हमारे पास जो सोल्यूशन निकल के आता है उसको हम बोलते हैं फीजिबल सोल्यूशन। कैसा सोल्यूशन होता है ये, फीजिबल सोल्यूशन होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारे पास सही हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। <clears throat> तो नेक्स्ट क्वेश्चन से बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, C U T P G mathematics के लिए भी मैंने सीरीज़ स्टार्ट की थी, पी वाई क्यू सीरीज़, तो जिसके अंदर Linear Programming Problems के क्वेश्चंस भी मैंने डिस्कस किए थे। ठीक है, दो हज़ार इक्कीस में जो भी क्वेश्चन LPP क्या है, तो आपके mjpru Rohilkhand में भी सिंपल है, आपका ऑपरेशन रिसर्च में LPP तो है ही, <clears throat> तो LPP के क्वेश्चन आप सी यू टी वाले भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, वो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर इसके बाद दो वीडियोज हैं, एक दो दो हज़ार तेईस के सोल्यूशन भी डिस्कस किए हैं और दो हज़ार इक्कीस के सोल्यूशंस भी डिस्कस किए हैं, तो इन दोनों वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसकी प्लेलिस्ट की लिंक भी वहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है, तो वहाँ पर जा करके आप हमारे सी यू टी पी जी में जो भी क्वेश्चंस आए हैं LPP पे, ठीक है, ऑपरेशन रिसर्च पे, तो उनको भी आप वहाँ पर जा करके देख सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, अब ये लिखा ए टी पी, ए टी पी का मतलब है अ ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम। ठीक है, ये हमारे पास क्या है, अ ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम। ठीक है, तो ये ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम को हमने यहाँ पर शॉर्ट में लिखा है आ ट्रांसपोर्ट ए टी पी। ठीक है, a transportation problem in which supply is equal to, इसमें सप्लाई किसके इक्वल होती है, टोटल सप्लाई। तो आपको पता होना चाहिए जो बैलेंस कंडीशन होती है हमारे पास, एक तो सप्लाई होती है, दूसरी डिमांड होती है। ठीक है, तो जो हमारे पास टेबल होती है उस टेबल में क्या होता है, जो टोटल सप्लाई होती है वो हमेशा किसके इक्वल होती है, टोटल डिमांड के इक्वल होती है। ठीक है, तो total supply is equal to total demand. तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। ठीक है, total supply is equal to total demand. ये क्वेश्चन भी आपका mjpru 2020 में पूछा गया है। ठीक है, तो 2020 में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number four. Question number four क्या है, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल। ठीक है, एन सी डब्ल्यू आर का मतलब क्या है, north west corner sorry corner rule. ठीक है, तो north west corner rule is use to solve. अब ये मेथड किस में यूज किया जाता है, पहला ऑप्शन है ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम, दूसरा है असाइनमेंट, तीसरा है रिप्लेसमेंट। तो भाई आपको याद होना चाहिए ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम का ही ये मेथड है, मेथड नंबर वन सबसे इजी मेथड होता है नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल। तो ये ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम को सॉल्व करने में यूज किया जाता है। ठीक है, फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव पे। An efficient solution procedure for assignment problem was developed by. ये भी रोहिलखंड यूनिवर्सिटी में पूछा जा चुका है 2020 के पेपर में। तो यहाँ पे पूछा है असाइनमेंट प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो मेथड यहाँ पर डेवलप किया था किसने किया, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है डे डी कॉनिग ने, दूसरा है जॉर्ज बी डैंजिग में जिग ने, ठीक है, और तीसरा ऑप्शन है न्यूटन, चौथा है आइंस्टीन। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। डी कॉनिग ने यहाँ पर असाइनमेंट प्रॉब्लम का जो मेथड है वो यहाँ पर डिस्कवर किया था, डेवलप किया था, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा हैं क्योंकि ऑलरेडी ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रह चुका है, ठीक है। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है, who is recognised as the father of linear programming. अब ये जो फादर ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग है, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि सिंप्लेक्स मेथड किनो किसने डेवलप किया था फर्स्ट टाइम, ठीक है। तो ये जो फर्स्ट टाइम सिंप्लेक्स मेथड जिन्होंने जनरेट किया था, जिन्होंने ये दिया था, वही हमारे पास फादर ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग भी कहलाए जाते हैं। तो ये फादर कौन है, तो ऑप्शन नंबर बी सही है यहाँ पर, जॉर्ज बी डैंटचिग, ठीक है। तो ये हमारे पास ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा। और जब डी कॉनिक की बात करेंगे तो इन्होंने कौन सा दिया था, असाइनमेंट प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हंगेरियन मेथड, ठीक है। और ये जो जॉर्ज बी डैंजिग है, इन्होंने सिंप्लेक्स मेथड को डिस्कवर किया था और ये फादर ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग भी कहलाए जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। The method used for solving assignment problem is. तो असाइनमेंट प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कौन सा मेथड यूज होता है, भाई सिंप्लेक्स मेथड तो यूज होता नहीं है, ठीक है। वोगल्स अप्रॉक्सीमेशन ये वैम मेथड है जो कि हमारे पास ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम में यूज किया जाता है, किसमें, ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम में। लोएस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड ये भी हमारे पास ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम में यूज किया जाता है, लेकिन ये हंगेरियन मेथड है, ये हमारे पास असाइनमेंट प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूज किया जाता है। और इसी मेथड को हमारे पास किसने डिस्कवर किया था, ऊपर देखिए कौन सा ऑप्शन है हमारे पास, डी कॉनिक ने, ठीक। तो ये क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। The number of non negative variables in a basic feasible solution to a M cross N transportation problem are, ठीक है। तो हमारे पास नंबर ऑफ नॉन नेगेटिव यहाँ पर वेरिएबल्स की जगह है नॉन नेगेटिव रिस्ट्रिक्शंस, या फिर लिख लीजिए नॉन नेगेटिव एलोकेशंस, एलोकेशन, ठीक है। जो टोटल नंबर ऑफ एलोकेशंस होते हैं किसी भी बेसिक बेसिक फीजिबल सोल्यूशन में एम क्रॉस एन की अगर मैट्रिक्स लें हम यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम, तो वो कितने होते हैं, तो इसका आंसर है m plus n minus one, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर टू सही हो जाएगा, ठीक है, सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर चलते हैं next question.
क्वेश्चन नंबर नाइन पे, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या है, in a five in a five by six transportation problem. Five by six का मतलब है फाइव क्रॉस सिक्स की हमारे पास मैट्रिक्स बनेगी ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम की। For a feasible solution to be non degenerate. अब नॉन डीजनरेट सोल्यूशन चाहिए तो टोटल नंबर ऑफ एलोकेशंस क्या होते हैं, अभी मैंने बताया था m plus n minus one. M की वैल्यू फाइव है हमारे पास, ठीक है, एम की वैल्यू कितनी है हमारे पास, फाइव है, तो five plus six minus one जब आप करेंगे तो ये टेन आएगा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, ठीक। फिर इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे, जो कि लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का। Which of the following is related to linear programming problem. तो पहला ऑप्शन है ऑब्जेक्टिव फंक्शन, ये भी LPP में होता है, कॉन्स्टेंट्स ये भी होते हैं, और रिक्वायरमेंट वेक्टर ये भी। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दीज. तो आई होप आपको आज की वीडियो, आज की क्लास बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज की क्लास समझ में आई है, पसंद आई है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए अपना एक्सपीरियंस, ठीक है, तो कमेंट कीजिए। और साथ ही साथ आपके जो भी सहपाठी हैं, क्लासमेट्स हैं, क्लास फेलोज हैं, उनके साथ हमारे इस वीडियो को, हमारे इस चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए, ठीक है। और एट द लास्ट मैं आप सभी लोगों से फिर से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, अगर आप लोग पूरी वीडियो देख चुके हैं तो आप सबसे पहले जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कीजिए, ठीक है। और हमारे सोशल मीडिया हैंडल से जुड़ने के लिए, हमारे टेलीग्राम चैनल को जुड़ने के लिए आप डायरेक्टली ये क्यूआर कोड स्कैन कीजिए, यहाँ पर आपको सारे सोशल मीडिया हैंडल मिल जाएंगे। आपको इंस्टाग्राम पे अगर हमसे जुड़ना है, इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, आप पिन इंटरेस्ट भी हमसे जुड़ सकते हैं, ठीक है। <clears throat> और इस क्यू आर को स्कैन करने के बाद आप हमारे पाठक क्लासेस ऐप है, वहाँ पे मैंने यहाँ पे बैचेस ले रखे हैं बीएससी के, तो अगर आप उनको डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो पाठक क्लासेस ऐप का जो लिंक है वो भी इस क्यूआर को स्कैन करने के बाद आपको मिल जाएगा। अदरवाइज आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पर भी आपको सारे लिंक मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से मिलेंगे हम और अपने इंटरेस्टिंग क्लासेस लेकर के आएंगे। और नेक्स्ट क्लास में हम फिर से यहाँ पर ऑपरेशन रिसर्च के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। तो इसी तरीके से आपकी ऑपरेशन रिसर्च कंप्लीट जितना भी सिलेबस है उस पर जो, जो भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एमसीक्यू टाइप, उनको डिस्कस करेंगे। न्यूमेरिकल एनालिसिस का ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का भी कराएंगे, साथ ही साथ मैट्रिक्स स्पेस, ठीक है। तो इन चारों टॉपिक के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन अगर आपको डिटेल में प्रैक्टिस करने हैं तो आप डेली हमारे वीडियोज़ को वॉच करते रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thanks for watching, have a good day.